हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। तो यार आज जो है मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपने daraz पे प्रोडक्ट को लिस्ट कैसे करना है। मतलब मैंने जैसे पिछले उसमें दिखाया था कि आपने ऑर्डर को ड्रॉप ऑफ कैसे करना है, तो आज हम इसमें बात करेंगे कि आपने लिस्टिंग कैसे करनी है। तो जब अपना आप daraz सेलर सेंटर अकाउंट बना लेते हैं और आपको प्रोडक्ट लिस्ट करनी नहीं आ रही होती कि भाई हम अब अपनी तस्वीरों को, अपनी जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी तस्वीरें कैसे लगाएं और कैसे सेलिंग करें daraz पे। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये मेरी कुछ प्रोडक्ट्स हैं। I hope कि कैमरा में आपको ठीक नज़र आ रहा होगा क्योंकि मेरे पास कुछ ख़ास कैमरा क्वालिटी मौजूद नहीं है इस वक्त। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। अब ये मेरी कुछ प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। ये ऊपर आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे ये देखें लिखा है ऑनलाइन, ठीक है। ये मेरी प्रोडक्ट्स daraz पे ऑनलाइन हो चुकी हैं और ये स्टार्ट सेलिंग स्टार्ट हो चुकी है इनकी, और मेरे पास माशाल्लाह अच्छे ऑर्डर्स आ रहे हैं। तो ये मेरी प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। अभी मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स हैं और बहुत मिनिमम बजट में मैंने इनकी जो है इन्वेस्टमेंट की हुई है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने पाँच मिनट में जो है इसकी लिस्टिंग कैसे करनी है। पाँच मिनट पाँच मिनट में मैं मिनिमम पाँच मिनट लगते हैं और आपकी लिस्टिंग हो जाती है। और उसके बाद ये है कि daraz तीन से चार दिन का टाइम लेता है, वो आपकी प्रोडक्ट को देखता है कि ये लिस्टिंग ठीक हुई है, इसमें कोई कॉपीराइट तो नहीं है या कोई इशू तो नहीं है। उसके बाद वो आपकी प्रोडक्ट को लाइव कर देते हैं। तो मैं अब आपको सिखाने वाला हूँ कि आपने प्रोडक्ट की लिस्टिंग कैसे करनी है। मुझे ऐसा लग रहा है कि कैमरा बहुत वाइट है। अगर जिन लोगों को जिन लोगों को अगर वीडियो में कोई इशू नज़र आ रहा हो कैमरा क्वालिटी में, तो काइंडली मुझे इनबॉक्स उसमें कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि जो है मैं उसे नेक्स्ट टाइम बेहतर करके बना सकूं। तो यार सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने जाना है। अच्छा यार, होप कि आपको कैमरा में ठीक नज़र आ रहा होगा। यहाँ पे सबसे पहले आपने जाना है, ये ऊपर प्रोडक्ट्स का एक ऑप्शन आ रहा है। प्रोडक्ट्स के ऑप्शन पे आप जाएंगे तो यहाँ पे तीन चार ऑप्शन आ रहे हैं, manage product, add product, new media center, manage image, fulfilment by Daraz, ठीक है। तो आपने यहाँ से ऐड प्रोडक्ट पे जाना है। प्रोडक्ट को अभी आप अपनी अपनी प्रोडक्ट की तस्वीरें और उसका जो डाटा है आपने लगाना है daraz पे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे आ गए, उसके बाद आपने जो है यहाँ पे प्रोडक्ट का नेम लिखना है या उसका टाइटल लिखना है। तो मैं अपनी दूसरी प्रोडक्ट से उसे कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे उसे पेस्ट करूँगा। ये मतलब मेरी लिस्टिंग है, उसे मैं कॉपी। उसके बाद यहाँ पे आपके पास ना बहुत सारे टैब्स खुल जाएंगे जब आप उसका पूरा नाम लिख लेंगे। तो जैसे अब ये लिखा है कम, यहाँ पे मुख्तलिफ आ गई हैं कैटेगरीज, तो आपने उसको सही कैटेगरी में फॉल करवाना है। फॉर एग्जांपल अब जिस चीज़ की मैं लिस्टिंग कर रहा हूँ वो वाईफाई राउटर्स का चार्जर है बारह वोल्ट का। तो यहाँ पे कंप्यूटर, लैपटॉप, नेटवर्क्स, कंपोनेंट्स और राउटर्स है। तो मैं इसी को सेलेक्ट करूँगा क्योंकि यही मेरा जो है सही कैटेगरी है। तो मैंने यहाँ से इसे सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपके पास नीचे ऑप्शन आता है। अच्छा यार, अब हमने ना यहाँ पे अपना यूआरएल लगाना है। यूआरएल का मतलब ये है कि आपने वीडियो अपनी जो है प्रोडक्ट पे आपकी वीडियो भी शो होगी कि आपकी प्रोडक्ट क्या है, उसे आप ब्रीफ कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने यूट्यूब में वीडियो अपलोड की हुई है क्योंकि आप डायरेक्ट अपलोड नहीं कर सकते। तो आ, मैंने यूट्यूब में अपलोड की है तो वहाँ से उसका लिंक कॉपी करके यहाँ लगाएंगे तो आपकी वीडियो शो हो जाएगी। तो यहाँ पे मेरी ये वीडियो है, अरीजोन पीके सेल्स के नाम से मेरा चैनल है और ये जो है मेरी वीडियो,
तो हाँ जी।
ये जो है मेरी वीडियो आप देख सकते हैं। इस तरह से मैंने इसको ब्रीफ किया हुआ है। और ये सामने जो अब इसका जो मैंने क्या करना है कि कॉपी ऊपर से लिंक इसका मैंने कॉपी कर लेना है। यहाँ से मैं कंट्रोल सी कर लेता हूँ, यहाँ से मैंने लिंक कॉपी किया और अब सिंपली जो है मुझे यहाँ पे जाना है और जाके इस लिंक को यहाँ पेस्ट कर देना है। ठीक हो गया। अब ये जो है जो भी कोई मेरे इस पोस्ट पे आएगा तो वो मेरी वीडियो की ब्रीफिंग भी देखेगा। उसके बाद जो है अगर आपका किसी ब्रांड के साथ लाइसेंस है और आप फुल जो है लाइसेंस और परमिशन के साथ अगर उसकी सेलिंग कर रहे हैं तो फिर आपने यहाँ ब्रांड नेम लिखना है, अदरवाइज़ आपने नो ब्रांड कर देना है। उसके बाद आपने उसके ग्राफिक्स के बारे में या उसकी डिटेल छोटी सी मतलब कुछ थोड़ी बहुत डिटेल लिखनी है। तो यहाँ पे मैं लिख दूँगा हाई वोल्ट। यहाँ पे मैंने हाई वोल्ट कर दिया। यहाँ पे नीचे देखेंगे तो आप मज़ीद तफसील आ जाएगी। अगर आप लिखना चाहें तो ठीक है, और अगर आप नहीं लिखते तो इससे कुछ ख़ास फ़र्क भी नहीं पड़ता। लिखेंगे तो आपकी सेल्स में ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। अच्छा, एक चीज़ और मैं आपको बताता चलूँ, यहाँ पे आप देखेंगे ये एक लिखा आ रहा है कंटेंट स्कोर। अच्छा यार, बीच में कॉल आ गई थी, इस वजह से वीडियो पॉज करनी पड़ी। अब ये है कि आपको यहाँ पे एक साइड में एक चीज़ नज़र आ रही होगी जिस पे लिखा है टू बी इम्प्रूव्ड, और ऊपर अगर आप इसके देखें तो लिखा है कंटेंट स्कोर प्रोडक्ट। तो जैसे कि आप जैसे जैसे लिस्टिंग कर रहे हैं वो आपको स्कोर देंगे कि भाई आपकी इतने परसेंट लिस्टिंग ठीक हो गई है। और आपने एक्सीलेंट पे जाके जैसे ही यहाँ पे एक्सीलेंट लिखा है तो आप समझ जाएं कि आपकी तमाम लिस्टिंग अच्छी है और आप उसकी जो है वो पोस्ट उसे कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपने क्या करना है कि उसकी जो है डिस्क्रिप्शन लिखनी है, और ये है शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, उसकी शॉर्ट डिस्क्रिप्शन आपने लिखनी है। अब मैं अपनी प्रोडक्ट में यहाँ से अब उसकी डिस्क्रिप्शन कॉपी करूँगा ये मेरी जो है शॉर्ट डिस्क्रिप्शन थी, इसे मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा और अपने मेन पेज पे आके यहाँ पेस्ट कर दूँगा। ठीक है, आप अपने हिसाब से जो भी आपकी होगी आपने वो लिखनी है सारी इन्फॉर्मेशन और उसे पोस्ट करना है। अच्छा, अब उसकी है मज़ीद लॉन्ग डिस्क्रिप्शन, तो मैं उसकी लॉन्ग डिस्क्रिप्शन में यहाँ से ये जो है इसकी इंफॉर्मेशन ऐड कर लूँगा। अब तीसरे नंबर पे भी आपने ऐड करनी है डिस्क्रिप्शन, तो आप वही डाल सकते हैं, वो इशू नहीं है। अब आप ऊपर देखेंगे यहाँ पे लिखा है क्वालिफाइड, मतलब मैं अभी भी सबमिट कर सकता हूँ, बट मुझे एक्सीलेंट तक जाना है। अब इसके बाद एक ऑप्शन आ रहा है what what's in the box. ये टोटल लिस्टिंग तकरीबन पाँच मिनट में हो जाएगी, लेकिन यह कि मैं आपको क्योंकि गाइड कर रहा हूँ इस वजह से ये थोड़ा सा जो है लंबा सीन बनेगा। तो what's in the box, box में क्या है, तो आपने लिखना है वन स्पेस एक्स चार्जर यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आएगा जी आपने अपने वेरिएंट्स का कलर बताना है कि भाई आपके पास किस कलर में मौजूद है। तो मेरे पास ब्लैक कलर में मौजूद है तो मैं ब्लैक करूँगा और फिर मुझे उसकी फ़ोटो अपलोड करनी है। ये इंटरनेट की परफॉर्मेंस कैसी है? सो, हमारे यहाँ फ़िलहाल इंटरनेट की परफॉर्मेंस कुछ ख़ास नहीं है, तो ये अपलोडिंग हो जाएगी। ये आपकी फ़ोटोज़ हैं अपलोड हो रही हैं। उसके बाद आपने नीचे देखना है जब तक ये अपलोड होती, उसके बाद आपने ये नीचे यहाँ पे अगर कोई और भी आपके पास कलर मौजूद है तो उसका वेरिएंट ऐड करना है और उसकी फ़ोटो भी अपलोड करनी है। लेकिन अपने पास एक ही है तो हम एक ही लिखेंगे। अब उसके बाद क्या करना है, आपने उसकी एक प्राइस लिखनी है। फॉर एग्जांपल अब उसकी प्राइस है, इस चार्जर की प्राइस है 500, मैं यहाँ लिखता हूँ 500 और ये है उसकी स्पेशल प्राइस। अब मैं जाता हूँ स्पेशल प्राइस में, ये सीन ऐसा आएगा कि 500 लिखा होगा, उस पर क्रॉस होगा कि मतलब आप सेल दे रहे हैं काट के 500 को 250 में या 250 में। तो इसे मैं 500 से सेल में देता हूँ टू ज़ीरो फाइव, दो सौ पाँच रुपये में। ये है जी, हम इसे एक डेट सेलेक्ट कर लेते हैं, 9 जनवरी से लेके अट्ठाईस ट्वेंटी एट फरवरी तक जो है इसे मैं आ, कर देता हूँ। तो ये मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं, सॉरी 205 क्यों सेलेक्ट नहीं हुआ, ये हमने डेट सेलेक्ट की और ये हमने एंड डेट सेलेक्ट की और ओके कर दिया। ओके करने के बाद कंफर्म करना है, मैंने कंफर्म नहीं किया तो वो बैक हो गया। ये कंफर्म हुआ, यहाँ पे आप देखें स्पेशल प्राइस लिखी आ रही है। उसके बाद आपने क्वांटिटी लिखनी है तो मैं लिख देता हूँ हंड्रेड। उसके बाद आपने एस सेलर एस के यू लिखना है। एस के यू आपका एक कोड वर्ड आप समझ सकते हैं, तो आपने इसे एक देना है। मैं अब इसे कोड वर्ड ऐसे दूंगा जैसे मैं इसे लिखता हूँ डी से डिवाइस और सी से चार्जर और ज़ीरो ज़ीरो वन एट। ओके, ये मेरा एक कोड है, ये मैंने इसे दे दिया। अच्छा, एक चीज़ और, हमारी फ़ोटोज़ अपलोड हो गई हैं। अब वो आपको ना जो आपकी मेन इमेज होगी वो उठा के आपने फ्रंट पे फेंक देनी है। तो मेरी मेन इमेज ये है, तो मैंने उठा के इसे फ्रंट पे फेंक दिया। उसके बाद जो है मैं अपनी इमेजेस की सेटिंग्स खुद कर सकता हूँ कि कौन सी इमेज कौन से नंबर पे शो होगी। ठीक है, अब हमने प्राइस सेट कर दी, इमेजेस सेट कर दी, मेन इमेज ये आपको लिखा आ रहा है, ये मेन इमेज सामने शो हो रही है। ऊपर आप देखें एक्सीलेंट का ऑप्शन आ चुका है, लेकिन ये जो लाइन है ना ये अभी कंप्लीट नहीं हुई, इसे हमने कंप्लीट करवाना है। ठीक है, अब आगे करेंगे तो यहाँ फ्री आइटम्स है। अगर आप साथ कोई फ्री आइटम दे रहे हैं, कोई पेन वगैरह कुछ, तो उसे यहाँ लिख यहाँ पे उसे लिख सकते हैं। लेकिन अगर नहीं दे रहे तो आपने यहाँ छोड़ देना है, कुछ भी नहीं लिखना। फिर आपने पैकेज का वेट लिखना है, तो इसका वेट है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स। ठीक है, उसके बाद इसे आपने इसकी डायमेंशंस लिखनी है सेंटीमीटर्स में, तो इसकी डायमेंशंस मैं सेंटीमीटर्स में लिख लेता हूँ फोर फोर थ्री। ओके, ये इसकी डायमेंशंस लिखी। उसके बाद आप नीचे यहाँ से ये जो ऑप्शन है मोर पे खोल, इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है डेंजरस गुड्स के, ये आइटम किस टाइप का है, बैटरी, फ्लेमेबल, लिक्विड, नॉन। तो आपने उस हिसाब से करना है। तो फिर मैं इसे नॉन पे करता हूँ कि ये इनमें से नहीं है। अगर आप देखें तो यहाँ से ऊपर जो है मेरा ये ऊपर जो लिखा था कंटेंट स्कोर जो है मेरा कंप्लीट हो चुका है, एक्सीलेंट हो चुका है। और अब जो है हम इस लिस्टिंग को करने जा रहे हैं अपलोड। सो ये हमने कर दिया सबमिट और ये ऊपर लिखा है पब्लिश सक्सेसफुली। जी, ये हमारा हो चुका है पब्लिक। अब हम डन पे जाएंगे, ये हमने डन किया और अब हम जाएंगे पेंडिंग। ये पेंडिंग ऑर्डर्स, ये हमारे पास सारी प्रोडक्ट की जो है मैनेजमेंट आ गई, प्रोडक्ट मैनेजमेंट। जब हम इस पे जाएंगे पेंडिंग क्यूसी, तो ये आप देखेंगे ये हमारा ये जो हमने चार्जर अपलोड किया था वो यहाँ पे ये शो हो रहा है और जो है इसकी इंफॉर्मेशन सारी यहाँ पे और ये सारी डिटेल। ये दो से तीन, मोस्टली तीन दिन लगते हैं, daraz इसे चेक एंड बैलेंस करेगा और उसे उसके बाद इसे लाइव कर देगा। सो, दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक थी। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं daraz से रिलेटेड कोई और वीडियो बनाऊं तो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। daraz में मेरा स्टोर है और अभी नया स्टोर ही है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि उसकी सेलिंग काफ़ी अच्छी स्टार्ट हो गई है। तो अगर आप मेरे से कोई भी हेल्प लेना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं मैं तकरीबन हर कमेंट का ही जवाब दे रहा होता हूँ। तो आज की वीडियो इतनी ही थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करें दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब करें चैनल को, क्योंकि मैं इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता हूँ। और हम daraz से जो शॉपिंग करते हैं उसके हम रिव्यूज़ भी बनाते हैं। आप मेरा चैनल विज़िट करके देख सकते हैं, हम काफ़ी अच्छे अच्छे रिव्यूज़ बनाते हैं। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।